नमस्कार स्टुडेंट्स मैं डॉक्टर अनुपमा जैसवाल सहयक प्राध्धापक शिक्षा विभाग नव्युकला वाणिजी महाविद्याले जवलपूर मद्धवदे आज हम 28 सकंड समस्टर में पेड़ागोजी आप स्कूल सबजेक्ट पीसी टू में हम भुगोल शिक्षण में पाठ योजना बनाना सीखेंगे सबसे पहले हम भुगोल की अवधारणा भुगोल शिक्षण के उद्देशों के बारे में भी हम अध्यन करेंगे इसके पश्याधी हम भुगोल शिक्षण का पाठ योजना बनाना सीखेंगे हम भुगोल की अवधारणा का अध्यन करेंगे जिसे की हम concept of geography भुगोल एक ऐसा विशे है जिसकी विशे समागरी प्रतेक व्यक्ति के लिए आजीवन सार्थक रहती है भुगोलिक प्रभाव का प्रत्वी के प्रतेक जीवित प्राणी के लिए गर्व में आने से लेकर म्रत्यु परियंत महत्वपूर्ण रहता है जिसका संबंध शिक्षा के कारक्रमों से प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से रहता है मानव के प्रत्वी पर जन्म लेने के साथ ही उसका सामना भोगोलिक तत्थियों मिट्टी, जल, वायू, सूरिय, तापमान, वनस्पती तथा जीव जवन्तूं से होने लगता है मनुष्य को सदेव अपने आसपास वातावरण को जानने की इच्छा रहती है प्रत्वी के आकार के विशे में मानव का ज्यान पहले गलत था धारनाएं बदलती गई और उसे प्रत्वी के वर्तमान स्वरूप का ज्यान हुआ भोगोलिक परियावरण किस प्रकार मानों को प्रभावित करता है विश्व के प्राकर्तिक प्रदेशों का सूश्म अध्यन कर यहां के भोगोलिक आर्थिक तथा समाजिक परिवेश का ज्यान भी भोगोल विशे द्वारा ही दिया जाता है अभी हमने भुगोल शिक्षण के अवधारणा के बारा में अध्धन किया है अब हम समझेंगे कि भुगोल शिक्षण के उद्देश क्या है किस उद्देश को लेकर हम पाठी योचना का निर्मान करते है एक आदर्ष अध्यापक के लिए यह जानना कि वह किसी विशेश के शिक्षण कारी को क्यों कर रहा है उतना ही आवश्यक है जितना कि इस विशेश के शिक्षण कोशल में पारंगत होना यदि शिक्षण पढ़ाय जाने वाले विशेश को क्यों पढ़ा रहा है इस प्रश्ण का उत्तर नहीं दे सकता है तो फिर संबहोत है शिक्षण कार भी वह कुशलता पूर्वा नहीं कर सकता क्योंकि शिक्षण कार उसके नहीं तार्थों पर ही निरभर करता है जब तक वह यह नहीं जानता कि अमुक विशेवस्तु को विशेविशेश के पाठकरम में रखने के पीछे अमुक उद्देशों की प्राप्ति करने की भावना नहीत है तब तक वह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है तू सू विवस्तित योजना बनाने में समर्थ नहीं होता है इसी प्रकार उस विशेविशेश को पढ़ने वाले छात्र को भी यह जानना आवश्यक है कि वह उस विशेविशेश को क्यों पढ़ा रहा है उसका उस विशेश को पढ़ने का क्या उद्देश है भूगोल शिक्षण के उद्देशों के बारे में भी सोचना एवं जानना आवश्यक है भूगोल शिक्षण के उद्देशों के निरधारन की दिशा में जैम्स फेर गरीवर ने कहा है कि भूगोल शिक्षण का उद्देश भावी नागरिकों को व्रहत विश्व छेतर की दाशाओं की वास्तवी कल्पना करने में शिक्षित करना है अब हम इसके पश्चात भुगोल शिक्षण में हम पाथियोजना बनाना सीखेंगे सबसे पहले हम पाथियोजना क्रमांग जिसमें हम लिखते कि हमारी पाथियोजना क्रमांग की संख्या एक है फिर आता है इसके पश्चात विद्याले का नाम दिनांग, विशय, प्रकरण, कक्षा, कालखन, समयावधी, विद्याले के नाम में जिस विद्याले में हम अपना पाथियोजना पढ़ाना चाहते हैं, उस विद्याले का नाम लिखा जाता है, जैसे कि हम सिरी रामकृष्ण आश्रम में पढ़ लिखा जाएगा दिनांग जिस तारिक को हम वहां पर अपनी विशय वस्तु को प्रस्तुत करना चाहते हैं तो उस तारिक को नाम लिखा जाएगा जैसे की तेईस चार दो हजा बीस विशय भुगोल प्रकरण प्रायदीप पठार किस कक्षा के लिए पढ़ा रहे हैं कक्षा नौमी कालखन पहला समय अवदी 40 मिनिट अब हम आते हैं समाने उद्देश समाने उद्देश जिसमें की प्रत्यक विशय के अपने कुछ समाने उद्देश होते हैं चाहे वे नागरिक शास्त्र हो भुगोल शिक्षण हो सभी के अपने अपने समाने उद्देश उत्देश भुगोल शिक्षण के छात्रों को भुगोल विशय के प्रती रुची जागरत करना इसमें पांच पॉइंट लिए जाते हैं दूसरा पॉइंट है छात्रों को भौधिक तत्थियों एवं सिध्धानतों का परिचय कराना छात्रों को विश्व के वातावरन का ज्यान कराना छात्रों में वर्तमान सोच की भावना उत्पन करना छात्रों में राष्टि प्रेम की भावना जागरत करना इसके पश्चा कि में छात्रों को प्रायदी पठार के संबंद में विस्त्रित जानकारी प्रदान करना सहायक समागरी में आएगा हमारा मान्चित्र मॉडल नक्षे का प्रियोग किया जाएगा पूर्वग्यान जो कि छात्रों को प्रायदी पठार के संबंद में समान जानकारी है इसके वा हम व्यार्ण के अधार पर हम प्रशुन बनाते हैं पहला प्रश्चन आएगा हम किस देश में निवास करते हैं इसमें चात्रों के माद्धम से उत्तर दिया जाएगा कि हम भारत देश में निवास करते हैं दूसरा भारत की राजधानी का नाम क्या है भारत की राजधानी का नाम दिल्ली है तीसरा आता है भारत किस महादीव के अंतरगात आता है और उत्तर आएगा भारत एशिय महादीव के अंतरगात आता है फिर प्रस्तामना के चौथे नंबर का कोश्यन है विश्व का विश्व का सबसे बड़ा महादीप कौन सा है विश्व का सबसे बड़ा महादीप एशिया है पाच्वा कोश्य होता है प्रस्तावना के प्रश्णों में जिसमें की हमारे प्रकरण निकलता है जिसे की हम समस्यात्मक प्रश्ण भी बोलते हैं भारत का सबसे प्राचिन झूभा वारत का सबसे प्राचीन भूभा प्रायदीप पठार हैं हम συνद्ध के परश्याद हम अपना उद्देश कथन करते समय जब हम अपने शाम पर लिखते हैं प्रकरण लिख लिखते हैं कि आज हम प्रायदीप पठार के संबंध में अध्यन करेंगे और उसको को फिर हम अंडरलाइन करते हैं उस टॉपिक को इसके पश्चार आता है प्रस्तूती करण प्रस्तूती करण वह वह होता है जिसमें कि हम अपने विशय को जो अधिक अधिक विशय होता है जिसमें अधिक पार्थ दिये रहते हैं उसको हम विशयवार प्रथा मिकाई और दू विधा के अनुसार पाठ को दो इकाईयों में बाटा जाएगा प्रत्थम इकाई में प्राय दीप पठार का परिचय दुती इकाई में प्राय दीप पठार के भाग शिक्षण विदी जिसमें की हम व्याख्यन विदी तथा प्रश्ण उत्तर प्रवधी का प्रयोग करेंगे विकास प्रश्ण जो होते हैं पाट के विकास के लिए विकास प्रश्ण पूछे जाएंगे बोध प्रश्ण प्रत्तिक एकाई के अंत में छातरों के सहयोग से बोध प्रश्ण के उत्तर श्यामपट पर लिखे जाएंगे पुन्रवा लोकन के प्रश्ण जो होते हैं दोनों इकाईयों की समाप्ती पर पुन्रवा लोकन के प्रश्ण पूछे जाएंगे इसके पश्चार प्रेयोक कारे होता है जिसमें की कक्षा कारे कक्षा कारे लिखित रूप से किया जाता है और ग्रह कारे दिया जाता है इसके पस्चार हमारे पाठ योजना की पूर्ण रूपरेखा तयार होती है जिसे कि हम खंडवाइस उसको बाड़ देते हैं जिसमें कि पहला खंड में आता है विशेवस्तू दूसरे में शिक्षक करिया तीसरे में छात करिया और चोते में शामपट करियाता है पहले हमारे प्रथामिकाई पढ़ाएंगे सबसे पहले और स्वकतन किया जाएगा शिक्षक के द्वारा प्राय दीप प्राय पठार विशाल मैदान के दक्षिण में इस्तित है यह बारत का सबसे प्राचिन भूबाग है यह बंगाल की खाड़ी अरब सागर और हिंद महा सागर द्वारा तीन और से समुद्र से घिरा हुआ है यह मैदान त्रिभुजा अकार छेतर में विश्तित है जब टीचर स्वकतन करता है तो चात्र कतन को ध्यान पूर्वक सुनते है विकास प्रश्ण भारत की सबसे पवित्र नदी कौन सी है छात्रों के माध्यम से उत्तर मिलेगा भारत की सबसे पवित्र नदी गंगा है फिस्वकतन आएगा इसका विस्तार अरावती कैमूर एवं राज्यमल की पहाडियों तक है तता इसका ढ़ाल पश्चिम से पूर्व की और है प्राइदी पठार दक्षित पूर्व में राजिस्थान मद्यपदेश्ट छत्तिसगर उडिसा महराष्ट गुजरात आदी राज्यमें है इसके पश्चार फिर विकास प्रश्ण पूछा जाता है नर्वदा नदी कहां पर से निकलती है नर्वदा नदी अमर कंठक से निकलती है जो की उत्तर हमें छात्रों के माध्यम से मिलता है फिर स्वा कथन किया जाता है प्राय दीब पठार गोणवाना का एक भाग है छेत्रफरल की द्रश्टी से प्राय दीब पठार भारत का सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश है प्राय दीब पठार खनीज पधारतों की द्रश्टी से घनी है इसके प्रश्ण में प्रायदीप पठार किस मेदान के दक्षिन में इस्तित है प्राइदी पठार विशाल मैदान के दक्षिड में इस्तित है जो की उत्तर हमें विध्यार्टियों से प्राप्त होता है दूसरा प्राइदी पठार तीन और से समुद्र से घिरा हुआ है प्राइदी पठार का ढ़ाल किस और है उत्तर प्राप्त होता है प्रायदी पठार का डाल पश्चिम से पूर्व की और है नेक्ट कोशन है प्रायदी पठार किसकी द्रश्टी से घनी है प्रायदी पठार खनीज पधारतों की द्रश्टी से घनी है इस तरह हमारा प्रथम यूनिट समाप्त होता है अब हम इसी प्रकार से हमारा दूती कथन भी स्टार्ड होगा जिसमें की स्वकथन शिक्षक के माध्धम से किया जाएगा प्राइदी पठार को दो भागों में विभाजित किया गया है पहला मद्यवर्ती उच्च भूमी दूसरा दक्कन का पठार प्राइदी पठार के उत्तरी भाग मद्यवर्ती उच्च भूमी कहते हैं यह भाग कठोर अगने शेलों से मिलकर बना हुआ है शिक्षक जब तक कथन करते हैं स्वकथन करते हैं तब तक चात्र कथन को ध्यान पूर्वक सुनते हैं इसके परचार विकास प्रशन दुआदार जल प्रपात किस जिला में हैं उत्तर हमें प्राप्तो होता है छात्रों से दुआदार जल प्रपात जवल पूर्जिला में है इस प्रकात फिर शिक्षक के द्वारा स्वाकतन किया जाता है मद्यवर्ती उच्च भूमी के उत्तरी पूर्वी भागों को बुंदेल खंड कहते हैं ढकन के पठार का निर्मान अगनेर शेलों से हुआ है इसके पश्चात विकास प्रश्चा आता है बांधावगर राष्टी उद्ध्यान किस जिला में हैं? बांधावगर राष्टी उद्धान उमर्या जिला में हैं स्वाकथन किया जाता है पठार के उत्तर पश्चिम भाग में काली मिट्टी का विकास हुआ है काली मिट्टी बहुत ही उपजाव एवं कपास की खेती के लिए उप्योगी है भारत के पठारी भाग में खनीत संपदा के विशाल भंडार है इसके पश्चार अब हमारा दूती एकाई का स्वाकथन और विकास प्रश्चन समाप्त होने के पश्चार हम दूती एकाई के बोध प्रश्चन करेंगे पहला प्रश्चन आएगा इसमें प्राइदी पठार के कितने भागों में विभाजित किया गया है तो छात्रों के द्वारा हमें उत्ता प्राप्त होंगे प्राइदी पठार को दो भागों में विभाजित किया गया है दूसरा कोश्यन आता है मद्यवर्ती उच्च भूमी किन शेलों से मिलकर बनी है उत्तर है मद्यवर्ती उच्च भूमी अगने शेलों से मिलकर बनी है तीसरा कोश्यन है मद्यवर्ती उच्च भूमी के उत्तरी पूर्वी भाग को क्या कहते है उत्तर प्राप्त होगा हमें मद्यवर्ती उच्च भूमी के उत्तरी पूर्वी भाग को बुंदेल खंड कहते हैं नेक्स्ट कुश्चन है भारत के पठारी भाग में किस संपता के विशाल भंडार है उत्ताप्राप्त होगा भारत के पठारी भाग में खनीज संपता के विशाल भंडार है अब इसके पश्चाद हमाई प्रथम इकाई और दुती इकाई के समाप्त होजानी के पश्चाद हम पुन्रा लोकन के प्रश्न करते हैं जिसमें की प्रथम एकाई और दुति एकाई के दोनों का मिश्रण रहता है प्राइदी पठार किस मैदान के दक्षिण में इस्तित है प्राइदी पठार विशाल मैदान के दक्षिण में इस्तित है दूसरा कोशन प्राइदी पठार तीन और से किस से घिरा हुआ है? प्राइदी पठार तीन समुद्रों से घिरा हुआ है? तीसरा है प्रशन है प्राइदी पठार का धाल किस दिशा की और है? प्राइदी पठार का धाल पश्चिम से पूर्व की और है? मद्यवर्ती उच्च भूमी के उत्री पूर्वी भाग को क्या कहते हैं मद्यवर्ती उच्च भूमी के उत्री पूर्वी भाग को बुंदेल खंड कहते हैं इस प्रकार से हमारा पुन्रा लोकन का प्रशन यहां संपन होता है इसके बाद हम प्रयोग कार कराते हैं जिसे की हम कक्षाकार कहते हैं जिसे की हम लिखित रूप से कराते हैं जिसमें की खाली स्तान करवाएंगे जिसमें की सही गलत का निशान लगाना या जोड़ी बनाना इस प्रकार के प्रश्ण उसमें पूछे जाते हैं तो पहला कोश्चन है कक्षाकार के लिए प्राइदी प्रायदी पठार विशाल मेदान के दक्षिण में इस्तिद है सही या गलत। यह उत्तरों का निशान हम चातरों चात्षात्राओं के द्वारा करवाते हैं। प्राइदी पठार तीन और समुद्र से घिरा हुआ है सही या गलत सही प्राइदी पठार का ढाल पूर्व से पश्यम की और है गलत मद्यवर्ती उच्च भूमी के उत्री पूर्वी भाग को बुंदेल खंड कहते हैं सही धकन पठार का निर्मान अगने सयलो से नहीं हुआ है गलत इस प्रकार से हम अपने प्रयोक कारे में कक्षा कारे में पांच प्रशनों का अधिक साधिक प्रयोक किया जाता है इसके पश्चाद आता है ग्रहकार जो की छातर को कहा जाता है कि छातर घर से प्रादी पठार के संबंद में पढ़कर आएंगे इसके पश्चाद स्यामपट सारांश किया जाता है श्यांपट सारांश में प्रथामिकाई और दूति इकाई की ये बोध प्रशनों के उत्तर लिखे जाते हैं इसके बश्याद जब हमारा श्यांपट सारांश संपन हो जाता है उसके पस्जय शिक्ष्यका चात्र अध्धापक के हस्ताक्षार और नेक्स हाईएंड साइड में विशा शिक्ष्यका के हस्ताक्ष़ लिखे जाते हैं इस तरीगे से हमारा भोगोल शिक्ष्ष्यकष्यक के पाठियोजिना बनाई जाती है नमश्कार कह लो हो चली को द लो चलो सिरू जाय को ढ़ा लार जू俺 को झाला किस वो खिक पो पो शो तो अ अ ने को